प्लेग्राउंड पेपा और जॉज अपने दोस्तों के साथ प्लेग्राउंड में है कैंडी काट और पेड्रो पोनी क्लाइमिंग फ्रेम पर है रुबेका राबिट, सुजी शीप और डानी डॉग स्लाइट पर खेल रहे हैं पेपा जूले पर जूल रही है मामी, मामी, जूला जूलाओना तुम तयार हो? हाँ, मुझे बहुत उचा जाना है और उपर मामी जॉर्ज को भी जूले पर जूलना है अब तुमारी बारी जॉर्ज कसकर पकड़ो मैं जॉर्ज को जूलाओंगी जॉर्ज को धीरे से जूलाना पेपा जी मामी, कसके पकड़ना जॉर्ज ओहो, पेपा ने जॉर्ज को बहुत जूला जूलाया जॉर्ज को ये बिल्कुल पसंद नहीं पेपा तुम्हें पता है जोज को उचाए से डर लगता है सॉरी जोज चलो वहाँ खेलते हैं हेलो सुजी हेलो डानी हेलो पेपा तुम सब गलत करे हो जूलने का सही तरीका ये है पीछे रहो एक दो चलो मेरी तरव देखो मैं पंची की तरह उड़ रही हूँ ओ मैं फस गई हूँ पेपा टायर में फस गई है ये हसने वाली बात नहीं है हमें धोड़ी हसी तो आ रही है तुम्हें बाहर निकालना होगा चलो स्लाइड पर खेलते हैं स्लाइड यिपी पेपा को स्लाइड करना बहुत पसंद है सबको स्लाइड करना पसंद है मामी डारी मुझे देखिये एक दो चलो ये जोच को भी स्लाइड पर खेलना है तुम डरोगे तो नहीं न जोच ये थोड़ा उंचा है ठीक है, मैं तुम्हे उपर चड़ा देता हूँ ओफो, ये भी जोच के लिए बहुत उचा है टरो मत जोच, मैं साथ में स्लाइड करता हूँ डाड़ी, आप इस स्लाइड के लिए बहुत बड़े हैं कुछ भी मत कहो पेपा, मैं इतना भी बड़ा नहीं हूँ चलो पीछे हटो, एक, दो, तिर, डाड़ी पिक फस गए इसमें हसने की क्या बात है डाड़ी आपको देखकर बहुत हसी आ रही है हाँ, शायद थोड़ी हसी आ सकती है हामें आपको नीचे धकेलना होगा डाड़ी का पेट उचलने वाले गुपारे जैसा है जोर्ज को डाड़ी की पेट पर उचल कर अच्छा लग रहा है जोर्ज को अब उचाए से बिर्गुल डार नहीं लगता दादा पेग की बोट दादा पेग, पेपा और जॉज दिन भर नदी पर घूमने जा रहे हैं तुम्हारा स्वागत है प्यारे बच्चों पेपा, जॉज, चलो लाइफ जैकेट्स पहन लो दादा पिक की बोट पर पेपा और जॉज को लाइफ जैकेट्स पहनने ही पड़ते हैं पता है बच्चों इस बोट का क्याप्टन मैं हूँ आई आई कैप्टन आई आई कैप्टन जब क्याप्टन दादा तुम सब को कुछ करने के लिए कहते हैं तो तुम्हें वो करना चाहिए बेवकूफी छोड़ कर कैप्टन दादा कोई बेवकूफी वाली बात नहीं करते हैं बेलकुल नहीं कैप्टन दादा जोर्ज जंडा लहरा आओ पेपा बेल बजाओ आई आई कैप्टन जादी पिग वील सम्हा लो आई आई कैप्टन चलो चलते हैं तेज चलो शायद आपको थोड़ा दीरे चलाना चाहिए तुमने सही कहा दादी पिग मुझे अपना सारा पेट्रोल खातम नहीं करना है दादा पिग तेज चलिए ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा जाएंगे हम बाद में तेज जाएंगे देखिए एक और बोट ये है दादा डॉग वो डानी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आएं कैसे हो डानी और दादा डॉग? कैसे हो डादा पिग? हलो डानी हलो पेपा दादा डॉग दादा पिग के बेस्ट फ्रेंड है मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी बोट अभी भी तैर रही है दादा डॉग वो तो तुम्हारी जितनी ही पुरानी है ये पुरानी बोट तुम्हारी जंग लगी बाल्टे से ज्यादा तेज चलती है दादा पिग ओ अच्छा तो चलो समुद्री डॉग रेस लगा कर देखते हैं हरने के लिए तयार हो जाओ पाने पिग आप दोनों चोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिग कहा आपने पहले उने समुद्री डॉग का, दादा आपको शौरी बोलना चाहिए अगर उसते पहले शौरी बोला तो बोलूगा दादा अपने दोस्ति दादा पिग को शौरी बोलिये वयपे अपके best friend है, naha नहीं वह पानी पिग है और मेरी बोट उसकी बोट से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुद्री डॉग अगले ब्रिज तक रेस लगाते हैं तो चलो तीन तक गिनते हैं एक, दो, तेज तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़ के दिखाओ पाने बेग समुद्री डॉग बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं परबेर सकते है जीत कया ओ ये क्या, दादा पिकी बोट का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की, कैप्टन दादा शाद मैंने कुछ जाधा ही तेज चला दी हम वापस घर के से जाएंगे वो देखिए दादा डॉग दादा डॉग हमें खीच कर वापस ले जाएंगे नहीं मुझे उस समुद्री डॉग से अपनी बोट को नहीं खचवाना मैंने उस पाने पिक को खीचने के लिए पोचा भी नहीं क्या आप दोनों कभी बड़े होंगे दादा पिक अब दादा डॉग को सौरी बोलिये मुझे माफ करना कि मैंने तुम्हें समुद्री डॉग कहा दादा दा पिक को सौरी बोलिये ना मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें पाने पिक कहा बहुत अच्छे. दादा डॉग, क्या आप हमें खीच कर घर तक ली जाएंगे? और ये करने में मुझे बहुत ही खुशी होगी, मैडम. इसे पकड़ो, क्याप्चन. आल राइट, स्किपपॉ. दादा डॉग दादा पिक के बेस्ट फ्रेंट है. दादा डॉग दादा पिक की बोट को खीच कर घर ले जा रही है. सबसे मज़ेदार बात तो ये है कि मैं रेस चीट गया. दादा पिक? शहरारती दादा पिक. फेपा, बेल बचाओ. आयाय, कैप्टेन. पेपा और जॉज अपना फेवरिट खाना खा रहे हैं. नूडिल्स. हो हो हो, कितना शोर मचा रहे हो. खटब हुआ. अब अब हमें थोड़ी शांती मिलेगी. ये क्या है? ये दाथ है. ये कहां से आया? पेपा, तुम्हें जा कर आइने में देखना चाहिए. ये तो मेरा दाथ है. ये कैसे गिर गया? फिक्र मत करो, पेपा. ये दूद का दाथ है. वो तो गिरते ही है. नया दाथ आजाएगा, ना ममी? हाँ, जरूर आएगा, पेपा. इसका ये मतलब है, कि आज टूद फैरी तुमसे मिलने आएगी. टूद फैरी? हाँ, टूद फैरी. अगर तुम अपना दांट तक ये के नीचे रखोगी, तो टूद फैरी आएगी. टूद फैरी तुम्हारा दांट लेकर जाएगी, और उसकी जगा वो एक जमचमाता सिक्का रखेगी. जब मैं बड़ी होँगी, मैं टूद फैरी बनूँगी. और जब तुम बड़े हो जाओगी, तो तुम क्या बनूगे, जॉर्ज? टाइनसौर. एक टाइनसौर? चल जी करो, जॉर्ज, सोने का वक्त है. नहीं तो हम टूद फैरी को नहीं देख पाएंगे. सोने से पहले, पेपा और जॉर्ज अपने दांट ब्रश करते हैं. पेपा, तुम क्या कर रही हो? मैं अपना दांट ब्रश कर रही हूँ, ताकि टूद फैरी के लिए वो अच्छा और साफ हो. पेपा जल्द से जल्द सोना चाहती है. पेपा अपना टूटा हुआ दांट तक्ये के नीचे रखती है, तूद फैरी के लिए. गुद नाइट पेपा और जॉर्ज. गुद नाइट मामी. गुद नाइट डाड़ी. गुद नाइट प्यारे बच्छों. जॉर्ज, मैं तो सूँगी नहीं. चलो, हम दोनों पूरी राद जाकते हैं और टूट फैरी से मिलते हैं. ये टूट फैरी कब आएगी? टूट फैरी को आने में काफी देरी हो रही है. कहां है वो टूट फैरी? वो आवाज कैसी थी? क्या वो टूट फैरी है? जोज? क्या तुमने कुछ सुना? ओ जोज! ओ ये आवाज तो जोज के खराटों की है. वो इतना ठका हुआ था कि सो गया. जोज रात को बहुत देर तक जग नहीं सकता. पर मैं जग सकती हूँ. मैं जाकते रहूँगी और टूट फैरी को देखूँगी. मैं नहीं सोने वाली हूँ. आखिरकार टूट फैरी आही गई. लेकिन पेपा सोई हुई है. हलाँ पेपा. क्या तुम्हेरे दाथ के बिदले में तुम्हें ये सिका चाहिए? कितना अच्छा और साफ दाथ है. तेंक यू पेपा. गूद नैट. पेपा, जोज, उच जाओ. सुबा हो गई. क्या? मैं सोई नहीं थी. क्या टूट फैरी आई थी? नहीं आई. चलो तक्ये के नीचे देखते हैं. देखो, पेपा. टूट फैरी आई थी. और उसने तुम्हारे लिए गोल्ड कोईन रखा. हुदे! तुम सो गई थी, है न? हाँ, शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी. लेकिन अगली बार में जगी रहूंगी. और टूट फैरी से ज़रूर मिलोंगी. तब यह ठीक नहीं. ममी और डाडी पिग ने अभी-अभी पेपा और जॉज के लिए नाष्टा बनाया है. नाष्टा तयार है. पेपा के चेहरे पर लाल दाने निकल आए हैं. मामी, मुझे ठीक नहीं लग रहा. मेरी प्यारी पेपा, तुम बिमार लग रही हो. चिंता मत करो, मैं डॉक्टर ब्राउन बियर को बुलाता हूँ. डॉक्टर ब्राउन बियर बोल रहा हूँ. पेपा की तब्यट ठीक नहीं है. उसके चेहरे पर लाल दाने निकल आए हैं. पेपा को आराम करने दो. मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूँ. पेपा को चेक करने डॉक्टर ब्राउन बेर आए है. हेलो बेटा पेपा. कैसी तब्यत है तुम्हारी? मुझे ठीक नहीं लग रहा. अपनी जबान जरा बाहार निकालो. डरने की कोई जरूरत नहीं. पेपा को तो सिर्फ रैशेज आए है. मुझे दवाई की जरूरत है. रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे. पर अगर तुम चाहती हो, तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूँ. हाँ, दीजिये ना. इसका स्वादशाय अंधे तुम्हें पसंद आए. चलो अब मूझ खोलो. हाँ. यक, गंधी और कडवी. बड़ी ही बहादुल लड़की हो तुम, तुमने दवाई बहुत अच्छे से ली. पेपा को आराम करना चाहिए. उसकी तबियत के बारे में मैं बाद में फोन करके पूछूंगा. पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं. हाँ, हाँ, जरूर आ सकते हैं. ये रैशिस फैलेंगी नहीं. गुडबाई. बाई बाई, डॉक्टर ब्राउन बेर. मामी, क्या मैं उठ सकती हूँ? डॉक्टर ब्राउन बेर ने कहा है कि तुम्हें कुछ देर आराम करना है पेपा. पर उसकी ममी को फोन करती हूँ. हेलो, मिसस पेग. पेपा सुजी से बात करना जाती है. हेलो, सुजी. हेलो, पेपा. मेरी तबिया ठीक नहीं है. मेरे जहरे पर रैश है. डॉक्टर आये थे क्या? हाँ, डॉक्टर ब्राउन बेर आये थे. उन्होंने कहा मेरी तबिया ठीक नह मार हो हाँ हाँ मैं जूट नहीं बोल रही मुझे बिस्दर में ही रहना है डॉक्टर ब्राउन बेर ने मुझे एक बहुत ही गंदी और कड़वी दवाई दी थी मैं तुम्हें देखने आ रही हूँ मैं नर्स वाले कपड़े पहन कर आती हूँ सूजी शीप पेपा से मिलने आई है सूजी अपने नर्स वाले कपड़े पहने है डानी डॉग और रबेका राबिट भी साथना आए है हेलो पेपा हेलो तुम कैसी हो पेपा मेरी तब्या ठीक नहीं है सूजी मुझे बिस्तर पर लेटे रहना है तुम्हें ठीक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं तुम मेरे लिए संत्रे का जूस ला सकती हो ठीक है लगता है कि पेपा को बड़ा मज़ा रहा है तैंक यू सूजी अभी कुछ ठीक लग रहा है हा थोड़ा सा टानी मेरी ममी से पूछो क्या मैं आइस क्रीम खा सकती हूं और रिबेका क्या तुम बगीचे से मेरे लिए फूल ला सकती हो पेपा ठीक हुई यह नहीं यह देख के लिए डॉक्टर ब्राउन बैर आए है अरे वाह नर्स तो पहले से ही पहुच गई तो बताओ मरीज कैसा है मैं असली नर्स नहीं हूं मैं तो पस ऐसी ही अच्छा जी तो क्या मैं उसे देख सकता हूं हाँ प्लीज हरे वाह रैश इस गायब हो गए है तुम तो बिलकुल ठीक हो गई क्या मैं थोड़ी भी बिमार नहीं हूं अब कैसा लग रहा है मुझे लगता है और थोड़ी देर लेटे रहना चाहिए मुझे इस बॉल के साथ बगीचे में जाकर खेलना है कौन आएगा मेरे साथ मैं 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 यह क्या तुम तो बिलकुल ठीक हो गई बेस्ट फ्रेंड पैपा अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इंतजार कर रही है हेलो सूजी हेलो पैपा सूजी शीप पैपा के साथ खेलने के लिए आई है पैपा को सूजी पसंद है सूजी को पैपा पसंद है वो पक्की सहेलिया है पैपा क्यों ने तुम और सूजी बेड्रूमें जाकर खेलो ठीक है मामी जोर्ज भी खेलना चाहता है पैपा और सूजी को पैपा के बेड्रूम ने खेलना अच्छा रखता है और जोर्ज को भी नहीं जोर्ज ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है जाओ और अपने खिलोनों से खेलो पैपा और सूजी एक दूस्रे के साथ खेलना चाहते हैं मैं एक बहुत चोटी सी परियों के राजकुमारी हूं मैं अपनी जादू की छड़ी घुमाने वाली हूं और तुमें एक मिंदग बना दूंगी जॉर्ज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता जॉर्ज भी खेलना चाहता है नहीं जॉर्ज मैं सूजी के साथ खेल रही हूं तुम कहीं और जाकर खेलो जॉर्ज पैपा के साथ खेलना चाहता है वो अकेला मैंसूस कर रहा है जॉर्ज मुझे मदद चाहिए मैं च जरा बोल में से चक कर बताओ जोर्ज को कुकीस बनाने में मम्मी की मदब आच्छा लगता है लेकिन उसे पेपा के साथ खेरना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मरीज कौन बनेगा पैपा और सुजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जॉर्ज को भी पैपा जॉर्ज की धड़कन सुनती है जॉर्ज अब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुझ खुलो प्लीज सुजी जॉर्ज का टेंपरेचर चेक करती है तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैडी बिग जॉर्ज को देखने आये है ओ नहीं क्या हुआ है जॉर्ज को चिंता मत कीजिए यह सिर्फ खेल है जॉर्ज हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम मरीज से मिल सकते हैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए वरना वो थक सकता है कुकीज हाँ यह जॉर्ज के लिए है यह उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुद्गुदी होती है मैं इसके गुर्गुर सुन सकती हूँ मुझे लगता आपको भूक लगी है मुझे लगता है अच्छा होने के लिए मुझे बहुत सी को किस खानी चाहिए और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी पेपा और जॉर्ज प्लेग्रूप में जा रहे हैं यह जॉर्ज का पहला दिन है जॉर्ज क्या तुमें प्लेग्रूप में जाना अच्छा लग रहा है तैडी मुझे लगता है जॉर्ज अभी प्लेग्रूप के लिए बहुत छोटा है वो ठीक रहेगा पैपा और फिर तुम और मिस्टर डाइनसौर वहां उसके साथ रहोगे लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ खेलना चाहती हूं ना कि जाना नहीं चाहती है हम पहुंच गए तैडी आपको यकीन है जोज बड़ा हो गया है वो ठीक रहेगा ठीक है यह आ सकता है बाइ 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 मैडम कजल प्रेगुट के बच्चों की देख भाल करती है यह मेरा चोटा भाई जोज हलो जोज काश मेरा भी एक जोर्ज जैसा एक छोटा भाई होता सच में हेलो मैं हूँ डानी डॉग क्या ये डाइनसार है ये सिर्फ एक खिलोना डाइनसार है डाइनसार शानदार डाइनसार सच में तरावना है ये शानदार है जोर्ज मेरा भाई है और वह कमार का है पैपा को उपने छोटे भाई जोर्ज पर गर्व है चलो हम जोर्ज को बताते हैं कि तस्वीरे कैसे बनती है जोर्ज की पेंटिंग इतनी अच्छी नहीं है शायद तुम उनके मदद कर सकती हो हाँ मुझे बहुत अच्छी आती है मैं इसे दिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करना है जोर्ज आज मैं तुमें सिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करते हैं पहले तुम एक बड़ा सोकल पेंट करो नहीं जोर्ज ये रंग सही नहीं है अब तुम कुल की पत्तियों को पेंट करो जोर्ज ये सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडियों पत्तियां पेंट करो परफेक्ट जोर्ज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पेंट किया है ये बहुत अच्छा है पेपा और जोर्ज ने पेंट किया है एक डाइनसौर ये डाइनसौर जोर्ज और पेपा की तस्वीरों को दिवार पर लगाना चाहिए पेपा तुम्हें अपने चोटे भाई पर गर्ब होना चाहिए हाँ मुझे है घर जाने का समय हो गया और बच्चों के ममी बाबा उन्हें लेने आ गए हैं क्या जोर्ज फिर से आ सकता है हाँ और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जोर्ज एक और डाइनसौर की तस्वीर शायद तुम हमें शांदार हाँ शांदार हाँ शांदार हाँ मेरी बर्दे पाथी आज पेपा का बर्थ दे है और सुभा हो चुकी है आज मेरा बर्दे है जोर्ज उठो मेरा बर्दे आज मेरी पार्थी है और डाडी जादू दिखाने वाले है जल्डी चलो जोर्ज ममी और डाडी को उठाते है ममी पिग और डाडी पिग अभी भी सो रहे हैं उठिये मेरा बर्दे उठिये कितने बज़े हैं बहुत देर हो गई है सुभा के पाज बज़े हैं हाँ, पूरा दिन खतम हो रहा है चलो, तुम्हारे बर्दे की तैयारी करते हैं येपी ममी पिग, डाडी पिग और जॉर्च पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं हापी बर्थडे पेपा क्या है इसमें गुणिया का ड्रेस मैं से टेडी को पहनाती हूँ आप सब को थांक यू खुश रहो पेपा मुझे नहीं पता था, ये टेडी एक लड़की टेडी है ओ डाडी, आपको नहीं पता टेडी लड़की है मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है थांक्यू कोई बात नहीं टेडी, बस इसे खराब मत करना तुम्हें पता है आज क्या क्या होने वाला है मेरे बर्द पाठी में मेरे दोस्त आ रहे है और डाडी जादू दिखाने वाले है किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डाडी है तुम सब को बताओगे कि मैं अद्भुत जादूगर हूँ बुद्बाजाओ हाँ अद्भुत जादूगर डाडी तो पूरे हफते से अपने जादू के खेल की प्राक्टिस कर रहे है मेरे दोस्ता आ गए यपी पेपा के दोस्ता आ गए कैंडी कैट, सुजी शीप, डाडी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पूनी हेलो दोस्ता आ गए पेपा चलो बच्चो पाटी शुरू हो रही है ये ये डाडी पिग जादू का शो करने वाले है पेपा, याद है न तुम्हें क्या कहना है मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ एक बहुती अद्भुत जादूगर जी डाडी दोस्तों पेश करती हूँ जादूगर डाडी ये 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 रही मेरी पहली ट्रिक अब्राकाडाब्रा वाव, ये तो टेरी है मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम में से किसी की मदद चाहिए मैं, मैं, मैं मुझे एक ही चाहिए प्यारी बच्ची, तुमने पहले हाथ उठाया चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ सुजी शीप देखो सुजी, ये रहे तीन बॉल एक लाल, एक नीला और एक पीला ठीक है जब मैं पीछे मुड़ जाओंगा तब तुम्हे नीली नी अबरह का दाबरह नीली नी अबरह का दाबरह लाल या, सही जवाब हुरे भुर्तू जादू कर डाड़ी आपने तीनो रंग बता दिये शु पैपा, इसी को बताना नहीं हुह हुहुह क्या एक और जादू देखना चाहों हुह, प्लीज अब अपनी आखे बंद करो देखना नहीं है अब जादू शब्द बोलो अबरकड़ा अबरकड़ा अब अपनी आखे खोल दो हुह हुरे, मेरा बर्दे केक मौमबतियां बुझाओ पैपा हुरे हुरे, हुरे, पैपा तभी को थैंक यू ये मेरा सबसे अच्य बद्दे था स्कूल का नाटक पैपा की क्लास एक नाटक करने वाली है लीटल र arts gradingouvोड हुरे सभी बच्चों ने एक नातक में भागलिया है उन्हेँ घर में प्राक्टिस करनी होगी पैपा होगी लीटल र्रीड रादिंग हूड मम्मी पिग ने पैपा को तयार किया है और डाड़ेडी पिग पेपपा, डानी डॉग बनेगा बड़ा भेडिया, दादा डॉग और ममी डॉग प्रैक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं, बड़ा भुरा भेडिया, बोलने के बाद हसना नहीं, डानी, तुम्हें डरावना लगना चाहिए, देखो मैं कैसे करता हूँ, मैं हूँ एक बड़ पुरा भेडिया, और मैं तुम सब को खायाँगा, देखा, हाँ, सच मुष बहुत डरावना था, पेड्रो पोनी शिकारी बनने वाला है, वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा, मैं एक शिकारी हूँ और, पेड्रो थोड़ा शर्मीला है, नहीं, तुम कहना मैं तुम् वो झाहिए पुर बेडिये, मैं तुम्हें बगा दूँ का बुरे बेडिये, शावाज पेड्रो रिबेका रैबिट दादि बनने वाली है, मैं क्या बोलू मम्य? देखते हैं, नातक के शुरवात में बड़ा बुरा बेडिया तुम्हे अलमारी में बन कर देगा, नातक के अंत में तुम्हें शिकारी बचा लेका और तुम कहोगी थैंक यू कहो थैंक यू थैंक यू बहुत अच्छे रिबेका स्कूल में नाटक देखने सभी आए हैं आप सभी का स्वागत है हम पेश कर रहे हैं दे लिटल रेज राइडिंग होड तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से प्लीज, प्लीज, कलाकारों की फोटो लीना मना है ऐसा मत कीचिये और अब शिरू करते हैं हमारा नाटक दाधी घर पर है पर ये महमान कौन है मैं हूँ बड़ा बुरा भेडिया क्या बात है दैनी ओहो आगे क्या बोलना है ये दैनी भूल गया दाधी आप अलमारी में चले जाओ अलमारी में जाओ बड़ा बुरा भेडिया दाधी बनने की नकल कर रहा है मैं हू लिटिल रेड राइडिंग हॉड मैं दाधी से मिलने जा रही हूँ शावाश पेपा टाधी आपको फोटो नहीं कीचने चाहिए ओहो झारी पेपा जारी रखो मैं अपने दादी से मिलने जा रही हूँ तुम मेरे दादी के तर नहीं दिख रही हो तुमारे आखे कितनी बड़ी है तुमारे दाँच कितने बड़े है तुम मेरे दादी नहीं हो तुम एक बड़े बुरे भेड़िये हो बचाओ कोई बचाओ बचाओ पर देखो, यहां कौन आया है, यह है शिकारी पेद्रो बचाओ, कोई, बचाओ बिल्कुल सही वक्त पर, शिकारी पेद्रो पेद्रो थोड़ा शर्मीला है पेद्रो, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे साथ चलू हाँ, प्लीज तुम बहुत ही सराती बेरिये हो मैंने आपको बचा लिया दाजी थैंक यू शाबाश, शाबाश बहुत अच्छे पेद्रो, तुमने बहुत अच्छा किया तुम बिल्कुल मेरे जितने अच्छे थे तुम बहुत अच्छे आज शानदार धूप के लिए और पेपा और चॉर्ज अपनी साई के लिए चला रहे है कितना बढ़िया पंकिन है डाडी पे डाडी पे को अपने पंकिन पर नाज है मुझे बस पंकिन ही उकाने आते है शायद इसलिए मुझे पंकिन पाई से प्यार है चल्डी आओ जोर्ज जैनी सूजी रिबेका पैपा और उसके दोस्त डैनी डॉग सूजी शीफ और रिबेका रैबिट अपनी अपनी साइकले चला रहे हैं और जोर्ज अपनी ट्राइसिकल चला रहा है यह कितना धीरे चलाता है चलो डाडी पिक के पंकिन की तरफ रेस लगाएं अगर हम डाडी के पंकिन की तरफ रेस लगाएं तो हमें ध्यान रखना होगा कि उससे टकरान आ जाएं अगर पंकिन टूटाया तो डाडाडी बहुत नाजों जाएंगे चिंता मत करो पैपा, रेस करो पैपा और उसके दोस्त डाडी पेक के पंकिन की तरफ रेस लगा रहे हैं हे, मेरे पंकिन का ध्यान रखना पैपा ध्यान से डाडी का पंकिन साए डाडी देखो जौच को वो कितने धीरे चला रहा है जौच अभी तक बच्चों की साइकल चलाता है तुम्हारी भी तो बच्चों की साइकल है पेपा इसमें भी बैलेंसर लगे हैं मैं बिना बैलेंसर के चला सक्ती हूं मैं भी में भी चलो फेरे पहाडी पाठी तुम आओगी पेपा नया है पैपा चाहती है कि उसकी शायकल में बैलन्सर ना लगे हो तैड़ी मुझे अपने साइकल में बैलन्सर नहीं चाहिए तुम बिना बैलाइन्सर के चला पाओगी हां ठीक है पैपा इससे análरे है डैटी पिग पेपा की साइकल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं क्या तुम सच में बिना बैलेंसर के चला पाओगी? हाँ मुझे नहीं लगता तुम चला पाओगी मैं चला सकती हूँ, हाँ, हाँ इसमें हसने जैसा, क्या है? बिना बैलेंसर के साइकल चलाना आसान नहीं होता. मैं तुम्हारी मदद करूँ पैपा. हाँ डैरी, प्लीज. ठीक है. रेड़े, स्टड़े, गो. छोड़ना मत डैरी. दबराओ मत, मैं पकड़े हुँ. काफी अच्छा चला रही हो पैपा. छोड़ना मत डैरी. बस पैडल चलाती रहो. पैपा बिना बैलेंसर के साइकल अपने आप चला रही है. डैरी, आपने मुझे छोड़ दिया. तुम तो कितनी देर से अपने आप चला रही हो. सच में? तुम सच मुझ बहुत अच्छा चलाती हो. सच में? ओ, मैं चला सकती हूँ. देखो मुझे, देखो मुझे. मैं साइकल ठीक साइकल चला सकती हूँ. टैनी, सूजी, रिबेक्का, देखो. मैं बिना बैलेंसर के साइकल चला सकती हूँ. देखो मुझे. जो डैरी के पंकिन की तरफ रेस लगाएंगे. पैपा मेरे पंपकिन का ध्यान रखना जीद जाओंगी पैपा नहीं देख रही कि वो कहां जा रही है पैपा ने तो डैडी पेक के पंपकिन की चटनी बना दी पंपकिन की चिंता मत करो जरूरी यह है कि तुम ठीक ठाक हो आगे से ध्यान रखना कि किस तरफ जा रही हो रॉमिस डैडी जरूर रखूंगी गूड हां तो जब पंपकिन टूटी गया है तो क्यों नहीं इसकी पंपकिन पाई बना ली जाए मजह पसंद है पंपकिन पाई और क्यूंकि डैडी पिक का पंपकिन इतना बड़ा है इसलिए सब के लिए काफी पंपकिन पाई होगी हुरे ये वाँ आज स्कूल मेले का दिन है पैपा को मेले में अच्छा लगता है ये हैं पैपा के दोस्त केंडी कैट सुजी शेप जैनी डॉग रिबेका रैबिट और पैड्रो पोनी ये के हेलो दोस्तों कपकिन अच्छा लगता है तुम्हे क्या अच्छा लगता फेस पेंटिंग करना कु बारे पसंद मुझे सबसे ज़्यादा उचलने वाला कासल पासंद है बहुत अच्छी पसंद है पेपा फिर मिलेंगे पैपा फिर मिलेंगे जोर्ज तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है यह ओ डियर मेले में कोई डाइनसौर्ज नहीं है जोर्ज शायद हम एक डाइनसौर गुबारा कर ले सकते हैं आपको यकीन है उनके पास डाइनसौर गुबारे हैं डाइडी पिक हाँ हाँ जरूर होंगे ममी पिक क्या पहले मैं और जो अपना मूँ पेंट कर ले हाँ क्यों नहीं पैपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है ओ यह लो सूजी अब तुमें टाइगर जैसी लगती हो थेंक्यू मिस रैविट वाव मुझे तुमारा चहरा अच्छा लगा सूजी क्या तुम पुस्टी कैट हो नहीं मैं टाइगर हूं पैपा तुम अपना चहरा ऩिया data भनाना नहीं जानती नहीं घाल लउंधियर अब तुम ऐखित अब डाइनसौर उसके बजाए एक टाइगर कैसा रहेगा मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ मैं टाइगर हूँ मैं भी टाइगर वुफ वुफ नहीं बोलते तुम्हें कैसे पता क्योंकि टाइगर बड़ी बिल्लिया होते हैं और मैं एक बिल्ली हूँ कैंडी कै तो मैं सिखा सकते हो टाइगर कैसे बनते हैं? relief टाइगर बहुत धीने धीने चलता है और फिर कंभिल कोटे हैं टाइगर खुद को चाटकर साफ करते हैं और जब टाइगर खुष होते हैं तब अपर करता हैं पर! हेलो बच्चों ओ ये क्या है तुम सब टाइगर्स हो और मैं उन्हें सिखा रहे हूं ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं तुम चोटे टाइगर्स और क्या करना चाहते हो डाइनसार बिल्कुल ठीक हमें जॉज के लिए एक डाइनसार गुबारा ढूना है तुम सब को गुबारे दिलाते हैं अलो मैडम गजेल हमें कुछ गुबारे चाहिए जरूर मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुबारे हैं क्या मैं एलेफिन्ट का गुबारा ले सकती हूँ ये तुम्हारे लिए पैपा मुझे कांगारू चाहिए एक लायन वाला मुझे मंकी चाहिए एक पैरिट वाला हां मेरे पास ये सब हैं और सबसे जरूरी है हमें एक डाइनसार का गुबारा चाहिए जॉर्ज के लिए ओ दियर मेरे पास डाइनसार का कोई गुबारा नहीं है ओ फिक्रू मत करो जॉज्ज मेरे पास एक आइडिया है क्या हम ये दो लंबे गुबारे ले सकते हैं सब लोग उसको देखो टाड़ी पिग वो पारे से क्या कर रहे है बन गया क्या कोई बता सकता है ये क्या है क्या नहीं ये है बिल्कुल ठीक डाइनसार दैडी पिग ने एक डाइनसार गुबारा बनाया अब वो उचलने वाला कासल पैपा पाको उचलने वाले कैसल में उचलना पसंद है सबको उचलने वाले कैसल पर उचलना पसंद है पेपा अपनी पहली बैले की क्लास में जा रही है ये है माडम गजेल, बैले की टीचर ओहू, तो तुम हो छोटी पेपा, मैं हूँ माडम गजेल हेलो, माडम कितनी प्यारी हो तुम तुम्हारा इस बैले क्लास में तेह दिल से सवागत है मैं तुमें बाद में लेने आऊँगी बाई-बाई मजे से सीखो ये रहे पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शीप, डानी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पोनी बच्चो, आज एक नई स्टूडेंट आई है पेपा पिग जाओ पेपा, अपने दोस्तों से मिलो हेलो दोस्तो हेलो पेपा हम शुरू करेंगे डेमी फ्लिये से डेमी फ्लिये अब एक छोटा जंप पटी जिते नजाकत और संदर्ता से पटी जिते पटी जिते नजाकत और संदर्ता पैले की क्लास बहुत मज़ेदार है अपने हाथ उपर उठाओ एसा सोचो कि तुम्हें खूबसूरत हंस हो और तुम्हें क्या लगता है हंस कैसी आवाज करेगा पैपा को नाचना बहुत पसंद है मामी मामी हम सबने हंसो की तरह डांस किया पैपा ने बहुत अच्छा किया मैंने बहुत नजाकत से और सुन्दरता से डांस किया शाबाश मैं आपको दिखाऊं मैंने कैसे डांस किया पहले घर चलते हैं फिर तुम डाडी पिक को और जॉज को और मुझे दिखाना बाइ बाइ पैपा और ममी पे घर आ गए है डाडी जोज मैं आपको दिखाऊंगी बैले कैसे करते हैं क्या वो मुश्किल है मेरे लिए तो बहुत आसान था पर आपके लिए जोज और ममी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा पहले हमें चाहिए म्यूजिक गुड अब जोज, डाडी और ममी आप वैसा कीजे जैसा मैं करती हूँ माडम गर्जेल ने मज़ेदार शब्द बोले पर असल में सिर्व घुटनों को मोडना होता है और जॉब करना है पटी शित है डाडी आपको वो शब्द पता है क्योंकि ममी पिक और मैं बहले करते थे साफधानी से डाडी पिक हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैज़जर मुझे ठीक से याद नहीं रहा पुद्धु डाडी पेग शायद हमें पैपा को ही बैले करते देखना जाहिए हां मैं उसमें सबसे अची हूँ मैं खुबसूरत हांस हूँ फैंसी ड्रेस पार्टी पैपा और चॉर्ज के यहाँ फैंसी ड्रेस पार्टी है उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है पैपा ने परियों की राजकमारी की ड्रेस पहनी है और जॉर्ज ने ड्रेस की ड्रेस पहनी है यहाँ पैपा के दोस्त गैंडी कैट, सुजी शीव, डैनी टॉग, रबेका रबिट और पेडर पोनिग सुजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सुजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो फ्रेंशी टेस्वाली नर्स हूँ हाहा बहुत अच्छे अरे वा ये कौन आये है मैं हू पाइरेट मुझसे सब डरो मैं जादूगरनी हूँ मैं तुम्हे मेंडग बना सकती हूँ नै मैं जोकर हू हाहा बहुत अच्छे तुम क्या बनी हु रबेका रबिट मैं काजर हूँ बड़ी हा अंदर आ जाओ एक फेरी प्रिंसिस और डाइनोसर तुम सब से मिलने के लिए रुके हैं कैसे हो दोस्तो हेलो पेपा हेलो सूजी मैं हू राजकुमारी पेपा तुम्हे मुझसे जुग कर बात करनी चाहिए हेलो राजकुमारी मैं हू नर्स सूजी मुझ खोल कर कहिए आ आ नए मैं हू जोकर कुछ मज़ेतार करो रिबेका तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो मुझे गाजर पसंद है डाइनसौर बापरी तरावना डाइनसौर पेपा आईने मैं खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आईने बताओ सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हेलो पेपा हेलो मैं परियो की राजकुमारी हूँ और मैं जादूगर्नी मेरे पास एक जादूई छड़ी है मेरे पास भी जादूई छड़ी है मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ और मैं भी तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ तुम्हें तुम्हें जोज तो खुद को देखकर ही डर गया ओफो जोज दिखो आइने में तुम ही हो बच्चों अब ये तैय करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रिस किसने पहना है अब जज कौन बनेगा मैं मैं ये पेपा की पार्टी है तो जज भी उसे बनना चाहिए मैं जजूू मैं जजू डैटी जज क्या होता है? जज तैय ककरेगा सबसे अच्छा ड्रेस किसका है अरे वाह पेपा ये तैय करेगी कि किस की ड्रेस सबसे अच्छी है सूजी क्या मैं तुम्हारा देख सकती हूँ मैं नर्स सूजी हूँ, मैं लोगों को ठीक काती हूँ शाबाश नर्स सूजी, अब डानी मैं हूँ पारेट, मुझसे सब डरो अब कैंडी, मैं जादूगर्नी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ मैं परियों की राजकुमारी और मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ बच्चो बच्चो सारी मामी अब कौन? मैं जोकर हूँ कितना मसेदार है और रेबेका? मैं गाजर हूँ अरे वाँ और मेरा चोटा भाई जोज टरावना डाइनसौर बनाए सब के ज्रेस बहुत अच्छे है अब तुम बताओ विजेता कौन है? अरे हाँ और विजेता है पेपा पेपा तुम खुद को नहीं चुन सकती तुम जज हो नहीं कर सकती तुम्हे कोई और विजेता चुनना होगा ठीक है गाजर जीती वाँ पेपा को फैंसी ड्रिस पार्टी बहुत पसंद है सभी को फैंसी ड्रिस पार्टी बहुत पसंद है